Afghanistan में Taliban का शासन शुरू होने के बाद लोग जल्द से जल्द वहां से निकलने की कोशिश में हैं। इस बीच भारत ने visa नियमों में बदलाव किया है। आपको बता दें कि गृह मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक visa की एक नई कैटेगरी शुरू की है ताकि भारत आने वाले अफगानियों को जल्द से जल्द visa मिल सके। गृह मंत्रालय की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक visa की नई कैटेगरी शुरू की गई है। गृह मंत्रालय के मुताबिक इस इमरजेंसी सेवा के तहत सभी अफगानी नागरिक visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो भी अफगानी नागरिक visa के लिए अप्लाई करेगा उसे visa देना है या नहीं, इसका फैसला भारतीय दूतावास करेगा। बता दें कि अभी तक अफगानी नागरिकों को ई visa नहीं दिया जाता था, लेकिन Afghanistan के हालात को देखते हुए अफगानी नागरिकों को ई visa दिया जाएगा। पहली बार ई visa छह महीने के लिए दिया जाएगा। वहीं Afghanistan के हालात को देखते हुए भारतीय विदेश मंत्रालय ने वहां से भारतीयों को निकालने के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि Afghanistan में फंसे लोगों को निकालने के लिए Afghanistan सेल बनाई गई है। अगर किसी को भी मदद चाहिए तो वो सत्तानवे सत्रह अठहत्तर तिरपन उन्यासी पर फोन या M E A help desk India at Gmail dot com पर ईमेल कर सकता है।
सब्सक्राइब करें AB news India के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि हम रखते हैं आपको हर पल अपडेट।